This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Hello traders, my name is Gaurav Pandey and welcome to Stocks Talks. इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं अपनी आज की ट्रेड्स के बारे में। जैसे कि आपको पता है मैं Smart Money Concept पर ट्रेडिंग करता हूं, तो जो भी मैं एक दिन में ट्रेड्स करता हूं उसका आंसर आपके साथ शेयर करता हूं ताकि आपको भी सीखने को मिले और मेरा भी रिवीजन हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूँ आज का मेरा ओवरऑल डे कैसा रहा है। ओवरऑल डे मेरा इंडियन मार्केट्स में अच्छा रहा है एक तरीके से बोलें, क्योंकि मैंने एक टारगेट बुक किया है और एक स्टॉप लॉस बुक किया है। अगर आपको पता है मैं एक टारगेट एक स्टॉप लॉस लूंगा तो मेरा रिस्क रिवॉर्ड रहता है one ratio five one ratio six. तो ओवरऑल मैं अच्छा खासा ग्रीन में डे एंड किया हूँ। साथ में एक फॉरेक्स की ट्रेड की थी, फॉरेक्स की ट्रेड की थी बहुत ज़बरदस्त चल रही है। एस पी एक्स की ट्रेड तो आपके सामने ही चल रही है, मेरी कितनी बढ़िया चल रही है। आराम से वन रेशियो थर्टीन का टारगेट लेके एस पी एक्स में चल रहा हूँ। तो यही मेरी ट्रेड्स हैं आज की, इन्हीं को सबके बारे में हम एनालिसिस करने वाले हैं। ओवरऑल मार्केट में मार्च 28 से लेके चलता हूँ, अपनी community में जो मैं ट्रेड शेयर करता हूँ उनको आपके डिस्कस करते हैं। तो ठीक है, शुरुआत में ही मैंने बोल दिया था कि मार्केट में अपना कैपिटल सेव करो, मार्केट बहुत ज़्यादा रेंज बाउंड है तो बहुत प्रॉब्लम होने वाली है ट्रेड के लिए। Market is totally in range, this signifies that soon we will see a big move. Big move हमको देखने को मिलेगा या तो अप साइड के में या डाउन साइड में। तो रेंज मैंने आपको बना के दी है, मार्केट में बहुत गंदी रेंज चल रही है, बहुत टफ होती है ऐसे में ट्रेडिंग करना, और ऐसे में ही मैंने एक ट्रेड मैनेज की है, तो कैसे की है वो भी आपको सीखने को मिलेगा। ठीक है, फिर निफ्टी को देखते हैं। फिर निफ्टी की एंट्री मैंने शेयर करी थी, आपको साफ दिख रहा होगा 17667 पे मेरा एंट्री पॉइंट था, 17679 पे मेरा स्टॉप लॉस था। इजी वन रेशियो सिक्स का आसपास का मैं टारगेट लेके चला था, ज़्यादा हैवी नहीं चला था क्योंकि मुझे पता है मार्केट में बहुत वॉलेटिलिटी है, कभी भी रिवर्सल आ सकता है। तो one ratio six one ratio five लेके मैं चल रहा हूँ, तो ईजी बहुत अच्छा टारगेट, डिसेंट टारगेट है, मैं इससे खुश था। वन रेशियो सिक्स में डन। ओके, फिर निफ्टी की ये ट्रेड थी मेरी। उसके बाद आपको निफ्टी में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, निफ्टी में बहुत ही ज़्यादा मैं एग्रेसिव एंट्री करने वाला था और अच्छी खासी क्वांटिटी के साथ करने वाला था। फिर भी मैंने आपसे कहा था निफ्टी मेरे को बहुत पसंद आ रहा है, मैंने कहा था Nifty is good as compare to all other indexes. तो मेरे को वही प्रॉब्लम हुई। ये निफ्टी का स्पॉट चार्ट है, मेरे को एंट्री इसमें दिन भर देखने को नहीं मिली निफ्टी में। ठीक है, तो उसके बाद देखो मैंने यहाँ पर एक और चीज़ लिखी है, और please try to analyse this, there is something good to learn about market structure. USD JPY का चार्ट मैंने शेयर किया था, मैंने सबसे कहा था कि फोर आवर में और डेली में इसको स्ट्रक्चर समझने की कोशिश करो और मुझे ही बताओ क्या चीज़ है और क्या समझ में आ रहा है, तो उससे आपको सीखने को मिलेगा। यूएसडी जेपीवाई का चार्ट है, इसमें मेरे बहुत अच्छा टारगेट कम से कम सिक्सटी सेवेंटी पिप्स का मैंने बुक किया है इस पर भी। ओके, तो ये चार्ट भी हम एनालिसिस करेंगे। उसके बाद देखो फिर निफ्टी की एंट्री ट्रिगर 17667 की एंट्री थी, वो ट्रिगर हो गई है, इसका एनालिसिस करेंगे कैसे एंट्री ट्रिगर हुई। ठीक है, उसके बाद इक्वल हाइज निफ्टी में मेरे को अभी भी ट्रेड नहीं मिली है, इक्वल हाइज बनाए हैं, ये लिक्विडिटी ट्रैप था यहाँ पे, तो फिर भी मेरा स्टॉक जोन था वही था। ओके, निफ्टी की एंट्री में नहीं हुआ है अभी तक ट्रिगर। यस, Banknifty की एंट्री थी, इसमें मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ है। बहुत सिंपल सा स्ट्रक्चर था, मार्केट ने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया, हैवी इंबैलेंस था, मार्केट ने लिक्विडिटी स्वीप भी किया था, फिर भी स्टॉप लॉस हुआ। चलो कोई नहीं, चलता है। और क्यों हुआ स्टॉप लॉस ये भी सबको पता है। और मैंने अपनी एंट्रीज डाल दी थी। देखो मैं ऑप्शन सेलिंग करता हूँ तो मैंने यहाँ पर साफ बता दिया था कि ये फोर्टी फाइव हंड्रेड मैंने हेज के लिए बाय किया है, थर्टी नाइन सिक्स हंड्रेड मैंने सोल्ड किया है। तो यहाँ पर मैं आपको साफ बता दिया कि ऑप्शन सेलिंग करता हूँ और मैंने यहाँ पर दिखा दिया है अपने ऑर्डर्स। आईसीआईसीआई बैंक, यही दिक्कत थी कि मेरे Banknifty पे स्टॉप लॉस गया, उसने प्रीवियस डेज हाई भी तोड़ दिया। मैंने पहले सोचा शायद लिक्विडिटी ले नीचे चले जाए, लेकिन इसने डेज हाई भी तोड़ दिया। यही दिक्कत थी कि मेरा स्टॉप लॉस Banknifty में गया। एच डी एफ सी सप्लाई में था, थोड़ा सा आईसीआईसीआई सपोर्ट करता तो मेरा शायद Banknifty में भी स्टॉप टारगेट हिट हो जाता। ओके, तो वन रेशियो थ्री, जब वन रेशियो थ्री हुआ था तो मैंने सिर्फ थर्टी फोर्टी टू पिप्स बुक किए थे, वो मैंने शेयर किया है। मार्केट मैंने इसके बाद आपसे कहा है market is just moving in range, four eighty points की रेंज में चल रहा है, तो प्रॉब्लम हो सकती है, बहुत कॉशियसली ट्रेड करना। और इसी में SMC ट्रेडर्स हो या कोई भी ट्रेडर हो, एक्यूरेसी थोड़ी डिक्रीज जाती है क्योंकि ट्रेड्स नहीं मिल रही होती हैं, थोड़ी एग्रेसिव एंट्रीज के लिए हम जाते हैं, वॉलेटिलिटी ज़्यादा होती है, ट्रैप हो जाते हैं, तो यही दिक्कत होती है। यूएसडी जेपीवाई की एंट्री है one ratio sixty pips, sorry sixty two pips के आसपास मैंने एंट्री कर दी थी। दूसरे फ़ोन पे करता हूँ तो मैंने फ़ोटो खींच के भेजा, one thirty point five eight one पे मेरी एंट्री हुई थी, one thirty point nine five one वो चल रहा है अभी भी, ओपन पोजीशन है भाई ये, इतना बढ़िया मैं इसमें टारगेट बुक कर रहा हूँ, ये मैंने आपको साफ शेयर किया था। ओके, ऐसा नहीं है कि मैं ट्रेड नहीं कर रहा हूँ, मैं आपके साथ सब शेयर कर रहा हूँ। एस एन पी फाइव हंड्रेड की रिसेंट एंट्री, ये देखो thirty nine three nine seven five पे एंट्री थी, वो मैंने आपको साथ शेयर की है और उसको वो ट्रेड भी मेरी बहुत बड़े चल रही है, इसकी मैंने री एंट्री फिर से दे रखी है एस एन पी फाइव हंड्रेड की। तो ये ओवरऑल मेरा डे था, बहुत अच्छा खासा दिन गया था। ओके, तो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले शुरुआत हम उसी से करेंगे फिन निफ्टी की ट्रेड से। फिन निफ्टी की ट्रेड से शुरुआत करते हैं। बहुत इजी analysis है, बहुत जल्दी समझ जाओगे, इसमें कुछ ना हार्ड एंड फास्ट analysis नहीं है, तो समझने की कोशिश करना मैं आखिर कैसे ट्रेड कर रहा हूँ, बहुत बारीकी से समझना है क्योंकि बहुत बारीकी से एक्सप्लेन करने वाला हूँ और बहुत ही बारीकी से ट्रेड किया भी है। ठीक है, मार्केट को जो ऑब्जर्व करो, मार्केट जो कल की क्लोजिंग थी उससे बहुत अच्छा खासा गैप अप ओपन होता है, मार्केट अच्छा खासा गैप अप ओपन होता है, इसका मतलब मार्केट गैप फिलिंग के लिए जा सकता है। ठीक है, मार्केट गैप फिलिंग के लिए जा सकता है। अब मार्केट को एक बार देखो, एक रेंज फॉर्म करता है, एक अपना हाई फॉर्म करता है, इस एरिया पे अपना हाई बनाता है, एक मार्केट लो बनाता है। फिर बहुत अच्छे से analysis, डीप analysis करना पड़ेगा, चार्ट को और जूम करते हैं ताकि आपको और कुछ समझ में आए। ठीक है, कैंडल्स को रीड करने का ट्राई करो यहाँ पर। ठीक है, मार्केट एक हाई बनाता है, हाई बनाने के बाद एक हैवी बेरिश मारूबुजू कैंडल बनाता है। इसका मतलब साफ ये इंडिकेट करता है कि यहाँ पर हमको मार्केट में इम्बैलेंस देखने को मिला है जो कि फिल हो सकता है। एक लो बना देता है, लो बनाने के बाद मार्केट पुल बैक लेता है, पुल बैक में सारा इम्बैलेंस जो होता है वो फिल हो चुका होता है, तो इसका मतलब अब इम्बैलेंस नहीं बचा है। मार्केट दोबारा ट्राई करता है, ब्रेक नहीं कर पाता है। इसका मतलब साफ क्या डिनोट होता है, इसका मतलब डिनोट होता है मार्केट नीचे जाना चाहता है पर सपोर्ट बार बार मिल रहा है। ठीक है, ये सपोर्ट हमको ब्रेक होना पड़ेगा तभी मार्केट एक नीचे जाएगा। मार्केट थोड़ा कंसोलिडेट करता है, कंसोलिडेट करता है तो प्रीवियस कैंडल्स की लिक्विडिटी होती है वो भी स्वीप करता है। स्वीप करने के बाद आपको दिखेगा यहाँ पर एक अच्छा वॉल्यूम इम्बैलेंस।
वॉल्यूम इम्बैलेंस करता है, वॉल्यूम इम्बैलेंस के बाद आपको यहाँ पर दिखेगा फिर से ट्राई करता है, नहीं ब्रेक कर पाता, फिर से ट्राई करता है, नहीं ब्रेक कर पाता, फिर जाके ब्रेक करता है, ब्रेक हो जाता है। इसका मतलब साफ है डेज लो ब्रेक हो गया, इंपॉर्टेंट सप्लाई हमारा यहाँ पर बनाई है जो लिक्विडिटी स्वीप वाला है, वहीं से एंटर करेंगे। यहाँ पर से हमारा ब्रेक हो जाता है, एंट्री होती है, यहाँ पर एंट्री मिस होती है, यहाँ पर फिर से एंट्री होती है। एंट्री करने के बाद इजी one ratio five point five, one ratio six के आसपास हम बुक करते हैं। देखो इतनी इजी एनालिसिस थी, लेकिन इतनी ज़्यादा डीप एनालिसिस थी। ये सब आपको करना पड़ेगा जब आप ट्रेड करोगे रेंज बाउंड मार्केट में। रेंज बाउंड मार्केट में आपको days high, sorry days high कह रहा हूँ, आपको 15 minute high 15 minute low mark करना पड़ेगा, उसके हिसाब से ब्रेकआउट ब्रेकआउट डाउन पर ट्रेड करनी पड़ेगी। अलग स्ट्रेटेजीज होती हैं, ये आपको सीखना पड़ेगा रेंज बाउंड मार्केट में ट्रेड करने के लिए। क्योंकि अगर आप फिफ्टीन मिनट को एक बार ऑब्जर्व करो, इसमें फिफ्टीन मिनट को अगर आप ऑब्जर्व करोगे, आप सिंपल ब्रेकआउट स्ट्रक्चर पर ट्रेड करोगे जो कि एसएमसी ट्रेडर्स करते हैं, अगर आप वो ट्राई करोगे तो भाई रेंज बाउंड मार्केट में तो कुछ हो ही नहीं रहा है ना। मैं आपको इरेज करता हूँ चार्ट, आपको शो करता हूँ। रेंज बाउंड मार्केट में तो भाई कोई ब्रेकआउट स्ट्रक्चर ही नहीं हो रहा है। कहाँ पर ट्रेड करोगे, कौन सा ब्रेकआउट स्ट्रक्चर ट्रेड करोगे, कोई भी नहीं कर सकते। फाइव मिनट देख लो, लोग फाइव मिनट देख लो, कुछ है ब्रेकआउट स्ट्रक्चर, ये हाई है प्रीवियस डे का, ये हाई है, लो है प्रीवियस डे का, कुछ हो रहा है मार्केट में, कुछ भी नहीं हो रहा है। तो ये बहुत ज़्यादा टफ हो जाएगा ट्रेड करने के लिए। तो ये आपको days high, fifteen minute high, fifteen minute low में ट्रेड करना सीखना पड़ेगा। तो वन रेशो सिक्स आप ईजी बुक कर सकते हो फिन निफ्टी में भी। ओके, एक्सपायरी थी तो ईजी एनालिसिस था। BankNifty की ट्रेड का जाते हैं, फाइव मिनट का एनालिसिस था, बहुत ईजी एनालिसिस था, उसी को डिस्कस करेंगे। ठीक है, मार्केट ने फिफ्टीन मिनट लो बनाया, ये फिफ्टीन मिनट लो था, ब्रेक करने की बहुत ट्राई करी, फिर निफ्टी की तरह लास्ट में ब्रेक कर दिया, ब्रेक कर दिया, पुल बैक लेता है, पुल बैक लेता है, साफ मार्क किया है, प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी ग्रैब करता है और ट्रेंड लाइन बन रही थी, ट्रेंड लाइन की लिक्विडिटी ग्रैब करता है। उसके बाद एक हैवी इंबैलेंस के साथ ब्रेकआउट स्ट्रक्चर करता है, ब्रेकआउट स्ट्रक्चर करता है, Continuation trade की ट्राई करेंगे। ऑफकोर्स ब्रेकआउट स्ट्रक्चर बनता है तो Continuation trade की ट्राई करेंगे। यहीं से मैंने Continuation trade की ट्राई करी थी, ये देखो, ये मेरे Continuation trade की ट्राई करी थी। अच्छा खासा अगर वन रेशियो वन के आसपास, मेरे को ऐसा नहीं कहूँगा बिल्कुल भी नहीं चला, वन रेशियो हम देखो जोन में ट्रिगर हुआ, वन रेशियो वन मेरे को देखने को मिला, इक्वल लोज भी बनाए, इक्वल लोज भी बनाए, थोड़ी देर में वही इक्वल लोज मेरे ग्रैब हो जाते हैं। ये देखो, ये इक्वल लोज है शायद यहाँ पर ग्रैब, ये देखो equal lows liquidity perfect mark की थी मैंने, देखो परफेक्ट मार्क की थी, यहीं पर वो ग्रैब हो जाती है। सोचा था कि दोबारा जोन पे आएगा, प्राइस ने इक्वल लो बनाया है, यहाँ पर दोबारा जोन पे आएगा, दोबारा इक्वल लो लेके नीचे आएगा और इजी हमको कम से कम वन रेशो थ्री तो देगा ही देगा। बट आईसीआईसीआई बैंक ने बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया, मैंने आपको शो किया था, उसकी वजह से मेरा स्टॉप लॉस गया। कोई दिक्कत नहीं है, रेंज बाउंड मार्केट में बहुत कुछ होता है, थोड़े थोड़े स्टॉप लॉस लेने पड़ेंगे अगर आपको बड़े बड़े one ratio five, one ratio six के लिए टारगेट के लिए जाना है। ठीक है, यही था, डीप एनालिसिस उतना नहीं था, छोटा सा एनालिसिस था। यूएसडी जेपीवाई की ट्रेड थी, डिस्कस कर लेते हैं। फाइनल टारगेट इसमें मैंने बुक नहीं किया है, लेकिन 75% इस जोन पे बुक किया है। ये वाला जोन था जो कि मैंने बता दिया, 75% बुक किया है, कुछ भी एनालिसिस नहीं था। सिंपल सा वन आवर पे चलते हैं, वन आवर पे आपको चलने को देखने को मिलेगा। ठीक है, मैंने एक चीज़ और बोली थी, डेली में और आवरली में आपको क्या डिफरेंस दिख रहा है। देखो डेली में अगर आप देखोगे तो मार्केट यहाँ पर के डिमांड से आ रहा है। देखो मार्केट डिमांड से रिएक्ट कर रहा है, डिमांड से रिएक्ट करने के बाद डेली टाइम फ्रेम में चेंज ऑफ कैरेक्टर भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। डेली टाइम फ्रेम में चेंज ऑफ कैरेक्टर हो रहा है और पुल बैक के लिए मार्केट आ रहा है, पुल बैक के लिए मार्केट आ रहा है, इस कैंडल के लो की लिक्विडिटी ले रहा है। यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट लिक्विडिटी थी, इसकी लिक्विडिटी ले रहा है, मार्केट ऊपर को जा रहा है। इसका मतलब डेली में हमको साफ नजर आ रहा है कि मार्केट बुलिश जा सकता है। ठीक है, स्टॉप लॉस हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, स्टॉप लॉस लेंगे और इस फाइनल जोन पे एंट्री करेंगे जो कि हमको बहुत बड़ा टारगेट देने वाला है। अभी भी ये ट्रिगर नहीं हुआ है, बहुत अच्छा जोन था ये वाला, मैं फाइनल सोच के बैठा था कि यहाँ से टारगेट लूंगा। फोर आवर में हमको क्या देखो डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर समझ में आ रहे थे, तभी मैंने बोला आपको कि आपको फोर आवर और डेली को समझने की कोशिश करो। डेली में हम आप फोर आवर में आपको साफ देखने को मिलेगा market overall totally down trend में है। तो यही मैं आपको समझाना चाह रहा था कि दो टाइप के मार्केट स्ट्रक्चर बन सकते हैं दो अलग अलग टाइम फ्रेम में। आपको डेली में देखने को मिलेगा मार्केट पुल बैक के लिए आ रहा था, चेंज ऑफ कैरेक्टर कर चुका है, चेंज ऑफ कैरेक्टर कर चुका है और बुलिश टर्न हो रहा है क्योंकि लिक्विडिटी भी ले चुका है, ग्रैब कर चुका है। लेकिन फोर आवर में आपको दिखेगा टोटली टोटली ये हमारा एक बेरिश स्ट्रक्चर है। लेकिन ट्राई करा मैंने पुल बैक का, पुल बैक का ट्राई क्यों क्यों किया, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छे जोन से एक ट्रेड मिली थी। ठीक है, ट्रेड को डिस्कस करते हैं। नॉर्मल सब स्ट्रक्चर था ये वाला स्ट्रक्चर, जब हाई ब्रेक होगा, एक अच्छा हाई ब्रेक आ, मैं इसको ब्रेक ले लिया था और फिर थर्टी मिनट में ऑब्जर्व कर रहा था तो ओवरऑल ही ब्रेक था। ठीक है, ब्रेक ले लिया था मैंने इसको। और अगर आप इस एरिया को देखोगे मार्केट लिक्विडिटी लेके आता है, लिक्विडिटी लेने के बाद ठीक है कहीं पर भी आपको दिखे देखने को मिले नहीं मिलेगा कि लिक्विडिटी ग्रैब है। इस एरिया पर एक रेंज फॉर्मेशन करता है, सबसे बड़ी रेंज होती है, यहाँ पर छोटी रेंज है, यहाँ पर छोटी रेंज है, सबसे बड़ी रेंज फॉर्म होती है। सबसे बड़ी रेंज फॉर्म होने का रेंज के लिक्विडिटी लेता है, रेंज के लिक्विडिटी लेने के बाद इस हाई का ब्रेक करता है, इस हाई को ब्रेक करता है। तो ईजी स्ट्रक्चर है, जैसे ही मार्केट आई जोन में एंट्री मिलेगी, जोन में एंट्री करने के बाद थोड़ा टारगेट हमारा ये रहता है, ये हमारा seventy percent seventy five percent का टारगेट रहता है, जो कि हमारा रहता है one ratio four point five का risk reward. One ratio four point five का रिस्क रिवॉर्ड की बात करें तो वन कम से कम sixty three point seven pips, sixty three pips भाई बहुत हैवी टारगेट है। बड़े बड़े टारगेट्स के लिए जा रहा हूँ तभी मैं एक ट्रेड में ही अच्छा कमा रहा हूँ और दो स्टॉप लॉस भी होते हैं उसके बाद कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि one ratio four one ratio five मैं बुक कर रहा हूँ। ये तो छोटा टारगेट हो गया भाई मेरा, ऑनेस्टली बताऊंगा फॉरेक्स में ये मेरा छोटा टारगेट है। फॉरेक्स में ईजिली मैं ट्राई करता हूँ वन रेशो सिक्स तो प्लस जा ही जाऊँ ही जाऊँ। सोचा नहीं था यहाँ पर स्टॉप लॉस हो जाएगा, कोई शायद न्यूज़ ही आई थी इस वक्त, यहाँ कोई यहाँ पर न्यूज़ थी मार्केट में, तभी इतना हैवी डाउनफॉल मिला अचानक से, वही दिक्कत थी, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन स्टॉप लॉस हम बुक कर लिए तो कोई दिक्कत नहीं है। एस एन पी की ट्रेड है, एस एन पी की ट्रेड बाद में डिस्कस करेंगे क्योंकि इसका टारगेट भी नहीं हुआ है, स्टॉप लॉस भी नहीं हुआ है। फिर भी एक बार के लिए आपको एक्सप्लेन कर दूं क्या है ट्रेड में, कुछ नहीं है भाई। देखो मार्केट ने प्रीवियस एक एरिया की लिक्विडिटी ली है, लिक्विडिटी स्वीप किया है, लिक्विडिटी स्वीप करने के बाद एक बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल बनाई है as a zone, as a zone strong candle बनाई है, डेज लो को तोड़ा है बहुत अच्छे तरीके से, डेज लो को तोड़ा है यहाँ पे, ठीक है। डेज लो को तोड़ने के बाद आपको साफ देखने को मिलेगा बहुत हैवी इंबैलेंस है, फिर भी ऐसे थोड़ा कंफ्यूजिंग है इसलिए नहीं किया, डायरेक्ट एंट्री नहीं गया, डायरेक्ट एंट्री नहीं किया। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा स्ट्रक्चर्स ब्रेक हो रहे हैं, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर्स बन रहे हैं, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर बन रहे हैं, मार्केट सप्लाई में टैप करता है, यहाँ पर चेंज ऑफ कैरेक्टर करता है, ठीक है। एक्सट्रीम कैंडल हम लेते हैं जिसमें इम्बैलेंस भी है, वही इम्बैलेंस वाली कैंडल हम लेते हैं, एंट्री ट्रिगर होती है। टारगेट आप खुद देख सकते हो कितना अच्छा हम बुक कर रहे हैं, बहुत ईजी चेंज ऑफ करेक्टर वाला मॉडल है। एंट्री पहले ही दे देता हूँ, ठीक है, एंट्री ट्रिगर होने से पहले ही देता हूँ ताकि कोई भी वो ना रहे। हमेशा लर्निंग तब मिलती है जब आप मेरे चार्ट ऑब्जर्व करोगे, मेरी एंट्री से पहले लर्निंग आपको तभी मिलेगी। आफ्टर मार्केट चार्ट एनालिसिस या आफ्टर टारगेट में चार्ट भेजूंगा तो कोई फ़ायदा नहीं है, एनालिसिस कुछ नहीं सीखने को मिलेगा, ठीक है। सीखने को तभी मिलेगा जब आप आफ्टर मार्केट एंट्री होने से पहले, मेरी एंट्री होने से पहले देखो। तो यही था इस वीडियो में। और एक और इंपॉर्टेंट बात आपके संग डिस्कस कर लेते हैं। मैंने अपना कोर्स लॉन्च कर दिया है स्टॉक स्टॉक्स मेंटरशिप करके। बहुत अच्छा कोर्स है भाई, आपको बेसिक टू एडवांस सब कुछ सीखने को मिलने वाला है Stock Market या SMC के बारे में, Smart Money Concept के बारे में। बेसिक्स में कैंडल स्टिक से कवर किया है, एडवांस लेवल में पूरा हाई लेवल लिक्विडिटी से लेके मैंने अपनी एंट्री टेक्निक सब कुछ डिस्कस किया है ताकि आपको पूरा ए टू जेड बेसिक्स से लेके एडवांस तक SMC आ जाए। जैसे और नॉर्मल सी बात है, रिकॉर्डेड कोर्स आपको प्रोवाइड करूंगा तो आपको डाउट्स ज़रूर आएंगे। तो डाउट्स के लिए आपको हर वीकेंड, हर संडे को टू आवर्स का डाउट क्लास मिलती है, सारे डाउट्स पूछ सकते हो, अनलिमिटेड सेशंस मिलेंगे। देखो जब तक कोर्स समझ में नहीं आता है, आपको SMC समझ में नहीं आता, तब तक मेरे डाउट सेशन लो, कोई दिक्कत नहीं है, डाउट्स अपने सारे पूछते रहो, ठीक है। उसके लिए आपको आपको क्या करना है, लिंक में डिस्क्रिप्शन दिया है, एक कूपन कोड है, ज़्यादा कूपन्स नहीं बचे, एक या दो ही स्लॉट्स बचे हैं कूपन में। वेलकम बोनस का कूपन है, सेवन नाइन्टी नाइन का डिस्काउंट ले सकते हो, ठीक है। फाइव एट नाइन नाइन कोर्स का प्राइस है, वो आप मेरे को उसमें सेवन नाइन्टी नाइन का डिस्काउंट लो, फाइव जीरो नाइन नाइन का आपको कोर्स मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कोई भी डाउट होता है व्हाट्सएप नंबर लिख देता हूँ, व्हाट्सएप नंबर में डीएम कर सकते हो। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में भी लिखा है eight four three three four eight five five six four, ठीक है, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप मेरे को डीएम कर सकते हो। और एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको कोर्स ज्वाइन नहीं करना है, आपको थोड़ा बहुत SMC आता है लेकिन आपको कोई मेंटोर नहीं है आपके पास, या आपको दिक्कत होती है ट्रेड समझने में, तो आप मेरी सिर्फ community ज्वाइन कर सकते हो। इस community में आपको चार्ट्स का ग्रुप का एक्सेस मिलेगा। ये चार्ट्स है, इसमें मैं बिफोर मार्केट शेयर करता हूँ, बिफोर एंट्री शेयर करता हूँ, ताकि आप एनालिसिस करो, आपको सीखने को मिले। और साथ में आपको एक मेंबर्स का ग्रुप मिलेगा जिसमें हम सब डिस्कशन करते रहते हैं, अपने ट्रेड्स को डिस्कस करते रहते हैं, ठीक है, कि ताकि आपको सीखने को मिले और बहुत कुछ एनालिसिस करने को मिले। और community प्राइस की बात करें, community में अगर आपको ज्वाइन करना है, इसकी प्राइस की बात करें तो सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ प्राइस है इसका टू मंथ्स का। टू मंथ्स का प्राइस आपको सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़। आपको ईयरली और एनुअली पैकेज भी ले सकते हो या लाइफ टाइम का पैकेज ले सकते हो। उसके लिए आपको व्हाट्सएप में डीएम करना है, व्हाट्सएप नंबर मेरा ये है, उसमें डीएम करो, community में भी मैं आपको ऐड करवा दूंगा। So thank you for watching.